नमस्कार मेरे भाई, स्वागत है आप सभी का Magadh Education में। मैं Adarsh सभी का स्वागत करता हूं तहे दिल से मेरे भाई। जैसा कि जो कल की क्लास मेरे भाई, जो कल की क्लास दो पीएम में जो हुआ था मेरे भाई, दो पीएम में बुक्स एंड ऑथर की क्लास जो हुआ था, पुस्तक एवं लेखक का क्लास मेरे भाई, वो क्लास थोड़ा टेक्निकल ग्लिच के कारण सही से नहीं चल पाया। तो उसी क्लास को मैं क्या कर रहा हूँ, आज मंडे है तो आज लाइव क्लास नहीं चलेगी। आज मेरे भाई दो पीएम में, दो पीएम में जो अभी चल रहा है मेरे भाई, वो क्लास रिकॉर्डेड है, रिकॉर्डेड है, रिकॉर्डेड क्लास है मेरे भाई, ठीक है, रिकॉर्डेड क्लास है, क्योंकि ये पिछला क्लास जो हुआ था इसका सही से नहीं हो पाया था, इसलिए मैं रिकॉर्ड करके इसको डाल रहा हूँ, अपलोड कर रहा हूँ। एक बार इसको देख लें, रिवीजन कर लें, फिर उसके बाद आगे उससे वहीं से कंटिन्यू करते हुए हम लोग लाइव चलेंगे जी, ठीक है, ठीक है जी। तो रिकॉर्ड कर लेते हैं और मतलब आपको अपलोड कर देंगे, आप देख लें। ये हमारा Whatsapp Group का स्कैनर है, Whatsapp Group में जुड़ जाए यहाँ से, और टेलीग्राम का भी स्कैनर आपके सामने स्क्रीन पे दिख रहा होगा, वहाँ से जुड़ जाएं हमारे टेलीग्राम में। और पीडीएफ के लिए इस नंबर पे व्हाट्सअप कर दें, क्या nine two three four nine one two eight zero two पे, इस पे आप क्या कर दें, व्हाट्सअप कर दें, आपको पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है जी। तो आएंगे थोड़ा तेज़ी से, हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, तो इम्पोर्टेंट जो जितने सारे मेरे भाई बुक्स होने वाले हैं उनको हम लोग पढ़ने वाले हैं। जैसे पुस्तक एवं लेखक, इम्पोर्टेंट यानी बुक्स एंड ऑथर मेरे भाई, उसको हम लोग पढ़ने वाले हैं। कब, तो अभी पढ़ेंगे और अगले क्लास में हम लोग लाइव चलेंगे। ये क्लास रिकॉर्डेड है, मैं आपको एक बार फिर से बता रहा हूँ, ये क्लास आपको रिकॉर्डेड आपको प्रोवाइड कराया जा रहा है। तो बात करेंगे जी, आएंगे हम लोग आगे, तो कौन-कौन से इंपॉर्टेंट बुक होने वाले हैं वो सारे को कवर करेंगे और कम समय में थोड़ा ज़्यादा करने की कोशिश करेंगे, because ये मैं एक बार करा चुका हूँ। तो अगर आप वहाँ से देखे होंगे तो देख कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ से देख लें, अगर देखे होंगे तो बहुत अच्छा है, ठीक है जी। तो पहला जो आपका है क्या है, पहला आपका क्या है, पहला जी आपका रामायण। रामायण मेरे भाई, रामायण जो मैं इम्पोर्टेंट मार्क करूँगा उसको आप लोग ज़रूर नोट करना, ठीक है जी। रामायण, तो रामायण मेरे भाई क्या है, सात हज़ार साल पुराना है, सात हज़ार साल पुराना है रामायण। रामायण सात हज़ार साल पुराना है। इसके रचयिता मेरे भाई कौन है, तो रामायण वाल्मीकि रामायण है, जो कि संस्कृत में मेरे भाई इसको क्या किए थे, लिखे थे। किसको, तो रामायण को। तो आपसे पूछा जा सकता है रामायण के रचयिता कौन है, तो वाल्मीकि हैं जी, संस्कृत में इन्होंने लिखा था। अब बात करते हैं कि जैसे रामायण है तो संस्कृत में किन्होंने लिख दिया, वाल्मीकि जी ने। अब उनको इंग्लिश में किसने ट्रांसलेट किया, तेलुगु में, तमिल में, फारसी में किसने ट्रांसलेट किया, वो भी इम्पोर्टेंट है आपको, ठीक है जी। तो रामायण को मेरे भाई अवधी भाषा में, अवधी भाषा में आपको तुलसीदास ने ट्रांसलेट किया था, जो कि रामचरितमानस के नाम से जाना गया। और आपसे पूछा गया है जी, जो मैं इम्पोर्टेंट मार्क करूंगा भैया उसको ज़रूर नोट करना, आप याद करना, ठीक है जी। तो अवधी भाषा में किसने, तो तुलसीदास जी ने, किस नाम से, तो रामचरितमानस के नाम से।
रामायण में मेरे भाई आपको चौबीस हज़ार श्लोक, पाँच सौ उपखंड और ये सात कांड देखने को मिलेंगे। कौन कौन से सात कांड? तो एक तो बाल कांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, सुंदर कांड, पांचवा है मेरे भाई किष्किंधा कांड, लंका कांड और उत्तराखंड, उत्तरकांड मेरे भाई, ठीक है। कितने? तो चौबीस हज़ार श्लोक, चौबीस हज़ार श्लोक किसमें है? रामायण में, जो कि आपको याद करने हैं, याद नहीं करने हैं, मजाक कर रहा हूँ भाई। चौबीस हज़ार श्लोक और पाँच सौ उपखंड और ये सात कांड है। तो पूछा जाएगा आपसे रचयिता मेरे भाई रामायण के कौन हैं? तो वाल्मीकि जी। संस्कृत भाषा में इन्होंने लिखा, अवधी भाषा में तुलसीदास जी ने रामचरितमानस के नाम से ट्रांसलेट किया। नेक्स्ट आएंगे भैया, नेक्स्ट आएंगे तो रामायण को मेरे भाई अंग्रेजी में किसने अनुवाद किया? वो तो था मेरे भाई किसमें? अवधी में। अंग्रेजी में तो आर टी एच ग्रिफिथ ने किया। आर टी एच ग्रिफिथ ने मेरे भाई रामायण को इंग्लिश में ट्रांसलेट किया, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट फारसी में यानी पर्शियन लैंग्वेज में मेरे भाई, पर्शियन लैंग्वेज में फारसी में किसने? तो अब्दुल कादिर बदायूनी ने किया था। अब्दुल कादिर, मुल्ला अब्दुल कादिर बदायूनी ने मेरे भाई पर्शियन लैंग्वेज में किसने? पर्शियन लैंग्वेज में रामायण को ट्रांसलेट किया था। उर्दू में राम रागा लखनवी ने और बांग्ला में कीर्तिवास ओझा ने मेरे भाई। रामायण को अगर बात करते हैं तमिल में किसने? तो कंबन ने, कंबन ने ट्रांसलेट किया और तेलुगु में भास्कर ने, और कन्नड़ में मेरे भाई किसने? कुमदेंदु में, और नेपाली में भानुभक्त ने, भानुभक्त ने। इतना आपको एटलीस्ट याद रखना है जो इम्पोर्टेंट है मेरे भाई, ठीक है, इम्पोर्टेंट है। ये रामायण के बारे में हो गया। नेक्स्ट जब आप आएंगे तो आपको मैं बताता हूँ महाभारत के बारे में, महाभारत के बारे में, महाभारत के बारे में, ठीक है जी। महाभारत के बारे में मैं आपको बताता हूँ, महाभारत के बारे में नोट करना जी। महाभारत के बारे में तो महाभारत का रचयिता कौन है जी, ये जवाब देंगे। तो महाभारत के जो रचयिता है मेरे भाई कौन है? तो इसको मेरे भाई ये महाभारत पाँच हज़ार साल पुराना है, ये आपको याद रखना है। इसका अन्य नाम जय संहिता यानी जय संहिता और भारत जय है, जय संहिता और भारत जय है। महाभारत के लेखक कौन है जी? तो रचयिता वेद व्यास है। रामायण के कौन थे? तो वाल्मीकि रामायण मेरे भाई। और महाभारत के कौन है? तो वेद व्यास है, ये आपको याद रखना है जी, वेद व्यास है। महाभारत के बारे में अगर और फैक्ट जानेंगे तो महाभारत को फारसी में मेरे भाई, फारसी में भी किसने अनुवाद किया था? तो रजमनामा नाम से किया था। किया था किसने? तो मेरे भाई अब्दुल कादिर बदायूनी द्वारा किया गया था। किसके कहने पर मेरे भाई? तो अकबर द्वारा कराया गया था 1582 में, यानी पंद्रह सौ बिरासी ईस्वी में। हाँ, तो महाभारत का मेरे भाई फारसी में अनुवाद रजमनामा नाम से किसने? तो बदायूनी ने किया था अकबर के कहने पे। कब? 1582 में। इतना आपको याद रखना है जी। अंग्रेजी में किसने? तो के एम गांगुली यानी किशारी मोहन गांगुली ने अंग्रेजी में महाभारत को ट्रांसलेट किया। ठीक है भाई, ये रिकॉर्डेड क्लास है, मैं फिर से बता रहा हूँ, लाइव क्लास चली थी मेरे भाई सैटरडे को, बट कंप्लीट नहीं हो सकी थी, अच्छे से नहीं चल सकी थी, कम कुछ टेक्निकल ग्लिच के कारण क्लास में प्रॉब्लम हो रही थी, उसको लेकर हम उस क्लास को ऑफ कर दिए थे और आज मैं रिकॉर्डेड करके क्लास को मंडे को अपलोड कर रहा हूँ। यहाँ से देखें, रिवीजन करें, नोट्स बना लें, ठीक है जी। तमिल में किसने? तो रामानुजाचार्य ने किया। बंगाली में मेरे भाई तमिल में रामानुजाचार्य ने किया, आपको इम्पोर्टेंट है, ये इम्पोर्टेंट है आपका, पूछा गया है जी, आप देखे होंगे अगर आप मॉक वॉक लगाते हैं तो। बंगाली में काली प्रसन्न सिंह ने और हिंदी में गीता प्रेस द्वारा किया गया, ठीक है। तो ये कंप्लीट हो गया किसके बारे में भाई? तो महाभारत के बारे में, ये आपको याद रखना है, महाभारत के बारे में। नेक्स्ट जब अब आएंगे तो नेक्स्ट जो आपका होने वाला है क्या, नेक्स्ट आपका क्या होने वाला है जी भैया? श्रीमद् भागवत गीता। श्रीमद् भागवत गीता होने वाला है। श्रीमद् भागवत गीता क्या है जी? श्रीमद् भागवत गीता है। श्रीमद् भागवत गीता है जी, ये आपको याद रखना है। श्रीमद् भागवत गीता है जी, ये आपको याद रखना है जी। श्रीमद् भागवत गीता ये आपको याद रखना है भैया। क्या है? तो श्रीमद् भागवत गीता है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट जो आपका है क्या है? तो श्रीमद् भागवत गीता जी है, जिसका दूसरा नाम क्या है भैया? तो दूसरा नाम जो है क्या है? दूसरा नाम यानी अन्य नाम गीतोपनिषद के नाम से जानते हैं। गीतोपनिषद के नाम से जानते हैं हम लोग। इसमें 18 अध्याय एवं 700 श्लोक हैं। किसको? तो श्रीमद् भागवत गीता जी को मेरे भाई हम लोग गीतोपनिषद के नाम से जानते हैं। उसमें आपको 18 मेरे भाई क्या अध्याय और 700 श्लोक देखने को मिलेगा। अंग्रेजी में तो इसको विल्किंस ने किया मेरे भाई, विलियम विल्किंस ने मेरे भाई किसमें अंग्रेजी में अनुवाद किया श्रीमद् भागवत गीता जी को, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट स्लाइड पे जब आप आएंगे तो नेक्स्ट स्लाइड में मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट जो एंशिएंट टाइम के, प्राचीन टाइम के मेरे भाई बुक है इंपॉर्टेंट, जो आप भी जानते हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत पूछा जाता है, ठीक है, जो मैं प्रैक्टिस क्लास में अक्सर करवाता हूँ, लिखवाता हूँ, तो उसको देख लेंगे भैया कौन कौन से होगा ये देख लेंगे। और सारे इंपॉर्टेंट है भाई, सारे इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता होनी चाहिए, ठीक है जी, सारे इंपॉर्टेंट है। तो कौन सा है पहला? तो पहला जो मेरे भाई एंशिएंट टाइम का ये आपका बुक है, मैं एक बार फिर से बता रहा हूँ क्या है। तो प्राचीन टाइम के जो भी फेमस पुस्तक होने वाले हैं उसको हम लोग कवर कर लेते हैं। तो मेरे भाई क्या है? अष्टाध्यायी। अष्टाध्यायी के लेखक कौन है मेरे भाई? पाणिनि। पाणिनि जो कि संस्कृत की प्रथम व्याख्या है मेरे भाई। क्या है? संस्कृत की प्रथम व्याख्या है। आपसे पूछा गया है, कई बार पूछा गया है अष्टाध्यायी के लेखक कौन है, तो जवाब देना है जी भैया पाणिनि। अर्थशास्त्र के लेखक कौन है? अर्थशास्त्र, तो अर्थशास्त्र के लेखक मेरे भाई मैंने आपको कई बार बताया है क्या है, तो चाणक्य हैं अर्थशास्त्र के लेखक। इनको मेरे भाई हम लोग विष्णुगुप्त के नाम से भी जानते हैं, विष्णुगुप्त के नाम से भी जानते हैं, क्या विष्णुगुप्त के नाम से जानते हैं, और कौटिल्य के नाम से भी जानते हैं, कौटिल्य के नाम से भी जानते हैं। तो कोई भी नाम आपको दे सकता है, कंफ्यूज नहीं होना है जी, तीनों नाम याद रखना है, ठीक है जी। कौटिल्य के नाम से जानते हैं। अगर बात करें महाभाष्य के लेखक कौन है, महाभाष्य के लेखक कौन है, तो मेरे भाई पतंजलि हैं, ये आपको याद रखना है। पतंजलि हैं, ये आपको याद रखना है, महाभाष्य के लेखक कौन है। योग्य शास्त्र मेरे भाई, योग्य शास्त्र मेरे भाई जो कि अष्टाध्यायी के आधार पर जो लिखा गया है, ये भी किसके द्वारा, तो पतंजलि द्वारा लिखा गया है मेरे भाई। किसके द्वारा, तो अष्टाध्यायी के आधार पर लिखा गया है। और बुद्ध चरित्र अश्वघोष द्वारा, ये मैं आपको प्रैक्टिस क्लास में करवाया था जी, मैंने आपको ये प्रैक्टिस क्लास में करवाया था। मैं एक बार फिर से बोल रहा हूँ, जो भाई मेरे थ्योरी क्लास देखते होंगे और प्रैक्टिस क्लास दोनों देखते होंगे, उनको मैं क्वेश्चन को रिलेट करके चलता हूँ। जो आप थ्योरी क्लास में पढ़े उसी से रिलेटेड मैं कोशिश करता हूँ कि आप प्रैक्टिस क्लास में उसी से संबंधित, उसी से रिलेटेड आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा, ताकि भाई जो कंप्लीट थ्योरी पढ़ रहा है उसको कंप्लीट प्रैक्टिस भी होनी चाहिए, और ताकि उसके सामने जब क्वेश्चन आए तो वो गलती ना करें। सौदरानंद के लेखक भी कौन हैं, अश्वघोष हैं। महाविभाष्य शास्त्र है, महाविभाष्य शास्त्र के लेखक मेरे भाई वसुमित्र हैं, वसुमित्र हैं, ये आपको याद रखना है जी। कामसूत्र भी मैंने आपको प्रैक्टिस क्लास में बताया था, कामसूत्र के बारे में, कामसूत्र के बारे में। और क्या है स्वप्रवासबद्धता, जिसके लेखक कौन है, भास है मेरे भाई। कामसूत्र के लेखक वात्सायन है, इतना आपको याद रखना है। तो ये कुछ एंशिएंट टाइम की पुस्तकें थी मेरी भाई, बुक थी। अगर और बात करते हैं तो अभी और है, उसको हम लोग कंप्लीट ही कर लेते हैं। और ये जो मैं कम थ्योरी क्लास में कराता हूँ और प्रैक्टिस क्लास में कराता हूँ, वो एक दूसरे से, सारे एक दूसरे से संबंधित रहते हैं, ठीक है जी। तो क्या है, क्या है, तो महत्वपूर्ण बुक मेरे भाई, महत्वपूर्ण पुस्तकें, इंपॉर्टेंट नोट्स हैं, इंपॉर्टेंट नोट्स हैं मेरे भाई, इंपॉर्टेंट नोट्स हैं। तो उसको हम लोग कर लेते हैं, कौन सा इंपॉर्टेंट बुक। तो ये सारे मेरे भाई सारे इंपॉर्टेंट है इसमें भी। पहला क्या है, कुमार संभवम। कुमार संभवम प्रैक्टिस क्लास में कराया हूँ, जो कि कालिदास द्वारा लिखा गया है भैया। अभिज्ञान शकुंतलम, विक्रमोर्वशीय, मेघदूत, रघुवंशम और मालविका अग्निमित्रम, ये सारे मैं प्रैक्टिस क्लास में करा चुका हूँ भैया। अगर आप प्रैक्टिस क्लास में नौ बजे नहीं जुड़ते हैं हमारे साथ तो बहुत शर्म की बात है। आप जुड़ें, प्रैक्टिस करें क्वेश्चन को, जो कि जीके जीएस का प्रैक्टिस चल रहा है मेरे भाई। नाट्य शास्त्र के लेखक कौन है? नाट्य शास्त्र के लेखक तो भरत मुनि हैं, भरत मुनि है मेरे भाई। इसको हम लोग नाट्य शास्त्र को मेरे भाई हम लोग पंचम वेद के नाम से भी जानते हैं। मैंने कई बार बताया है, कई बार बताया है पंचम वेद के नाम से। देवी चंद्रगुप्तम, देवी चंद्रगुप्तम के लेखक कौन हैं? तो विशाख दत्त हैं। और मुद्र राक्षस के लेखक विशाख दत्त हैं। इसको भी हम लोग क्या किए थे, मुद्र राक्षस में मेरे भाई हम लोग क्या है, तो ये चंद्रगुप्त की कहानियाँ है। ये थोड़ा दिखा देता हूँ मैं, आपको नज़र नहीं आ रहा होगा किसकी कहानी है मेरे भाई। तो इसमें चंद्रगुप्त मौर्य की कहानी है, ये आपको याद रखना है। किसकी? चंद्रगुप्त मौर्य की, मुद्र राक्षस में, जो कि विशाख दत्त द्वारा लिखी गई है।
तो सारे इंपॉर्टेंट हैं, कालिदास की पुस्तक तो और इंपॉर्टेंट है मेरे भाई। उसके अलावा ये भरत मुनि जो कि कई बार पूछा गया है, मैंने आपको बताया था जब क्लासिकल डांस की चैप्टर मेरे भाई टॉपिक हुआ था तो उसमें भी बताया था और यहाँ पे भी मैं बता रहा हूँ। तो मैं हर चीज़ को रिलेट करके चलता हूँ, ये आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। जब आप आगे आएंगे तो आगे मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ और पुस्तकें तो क्या है, तो पुस्तकें जो हैं क्या है, तो और पुस्तकें जो होने वाला है मेरे भाई पृथ्वीराज रासो द्वारा लिखी गई मेरे भाई, चंद्रबरदई द्वारा लिखी गई कौन सी पुस्तक, तो पृथ्वीराज रासो। पृथ्वीराज रासो मेरे भाई जो कि चंद्रबरदई द्वारा लिखा गया था, पृथ्वीराज चौहान के कोर्ट पोएट थे मेरे भाई, ठीक है। कौन? चंद्रबरदई। मृच्छकटिकम के लेखक कौन है? मृच्छकटिकम एक मैंने आपको बताया क्या, मालविकाग्निमित्रम जिसके लेखक कालिदास थे। यहाँ पे मृच्छकटिकम है मेरे भाई जो कि किसके, इसके लेखक कौन है मेरे भाई, तो शूद्रक हैं, ये आपको पता होना चाहिए। और सारे इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट तो मुझे इसमें लिखना ही नहीं चाहिए because सारे इंपॉर्टेंट हैं। सूर्य सिद्धांत के लेखक कौन है मेरे भाई? भास हैं। और बृहद संहिता के लेखक बराहमिहिर हैं। बृहद संहिता के लेखक कौन हैं? तो बराहमिहिर हैं, आपको इतना याद रखना है जी, ठीक है। तो ये मैं छोटा सा क्लास जो कि पिछले क्लास सैटरडे को क्लास नहीं चल पाई थी, उसके कारण मेरे भाई टेक्निकल ग्लिच के कारण नहीं चल पाई थी, उसको मैं थोड़ा क्या करता हूँ, उसको हटाकर उस क्लास को ना देखें, इस क्लास में आप आएँ और इस क्लास को कंप्लीट देखें। और इसमें आपको मैंने पहला क्लास ये इंपॉर्टेंट बुक्स की करा दिया, करा दिया भाई। और इम्पोर्टेंट बुक्स की तीन क्लास चलेगी, तीन क्लास, एक और क्लास चलेगी, इसके बाद फिर एक और क्लास चलेगी, तीन क्लास। और चौथे क्लास में हम लोग जितने सारे मेरे भाई, जितने सारे इम्पोर्टेंट जो बुक्स से रिलेटेड मेरे भाई P Y Q previous year question होने वाले हैं, उन सारे को हम लोग एक एक करके प्रैक्टिस कर लेंगे, प्रैक्टिस कर लेंगे जी, ठीक है, प्रैक्टिस कर लेंगे। और आपको पता होगा मैं कंप्लीट थ्योरी पढ़ाता हूँ और कंप्लीट प्रैक्टिस भी कराता हूँ भैया, कंप्लीट प्रैक्टिस भी कराता हूँ, ये आपको पता होनी चाहिए। कंप्लीट थ्योरी भी पढ़ाता हूँ जी और कंप्लीट प्रैक्टिस भी कराता हूँ। तो इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। मिलते हैं कल यानी ट्यूसडे को, मंगलवार को, नेक्स्ट डे इसी टाइम दो बजे आप जुड़ें और वहीं से मैं यहाँ से आगे कंटिन्यू करूँगा मेरे भाई, because इसमें इतना है कि आपको एक क्लास में पॉसिबल नहीं है। अगर आप एक क्लास में पॉसिबल चाहते हैं तो भाई क्लास लंबी हो जाएगी, थोड़ी क्लास लंबा हो जाएगा बहुत ज़्यादा, जो कि मज़ा नहीं आएगा भाई। तो थोड़ा थोड़ा पढ़े। मेरा क्या एजेंडा रहता है, क्या फंडा रहता है, क्या मेरा भाई पर्पस है, तो मेरा हमेशा से मैं बताता हूँ कि जो मेरा जो मेरे भाई जो टेक्निक है मेरे भाई पढ़ने का, थोड़ा थोड़ा पढ़ें, हर रोज़ पढ़ें और हर चीज़ को पढ़ें।
हर चीज़ को पढ़ें, थोड़ा थोड़ा पढ़ें, रोज़ पढ़ें और हर चीज़ को पढ़ें। यही मेरा अब तक का मेरे भाई, मैं स्टार्टिंग से इनिशियली से मैं आपको बताते आया हूँ। तो आज के लिए मेरे भाई इतना ही। इसको रिवीजन करें, जाएं रिवीजन करें, अच्छे से नोट्स बनाएं। नोट्स चाहिए तो अगर आपका इसका पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ के लिए मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया भाई कि यहाँ से आप पीडीएफ ले लें, Whatsapp Group पे हमारे एसएमएस कर दें, व्हाट्सअप एसएमएस कर दें, आपको पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है जी। तो प्रैक्टिस कर लें, क्लास ख़त्म होने का, थ्योरी का क्लास, इस टॉपिक का क्लास जैसे ही ख़त्म होगा नेक्स्ट प्रैक्टिस कर लेंगे क्वेश्चन की, उसके बाद फिर किसी और टॉपिक्स को हम लोग पकड़ेंगे और उसको कंप्लीट करके उस पर प्रैक्टिस क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं कल, आज के लिए इतना ही, tata bye bye, thank you मेरे भाई।